हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। 19 मई को एक हेलीकॉप्टर क्रैश में Iran के प्रेसिडेंट ebrahim Raisi की जान चली जाती है। इनके साथ सात और Iran के ऑफिशियल्स की भी जान जाती है। जैसे ही ये न्यूज़ पब्लिक डोमेन में आता है, वैसे ही अलग-अलग देशों का अलग-अलग रिएक्शंस भी आते हैं। इसी बीच इसमें से कोई दो राय नहीं कि Iran के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंसिडेंट एक बहुत ही बड़ा सेटबैक लेके आया। इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या ebrahim Raisi की जाने के बाद Iran के फॉरेन पॉलिसी में कोई बदलाव होने वाला है और क्या Iran के लिए ये इतना आसान होगा कि वो ebrahim Raisi का एक सब्स्टिट्यूट ढूंढ पाएं। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। मैं ये मान के चलता हूं कि आपको ये पता होगा कि 1979 में Iran में एक रेवोल्यूशन होता है, जिस रेवोल्यूशन को कहते हैं इस्लामिक रेवोल्यूशन। इसके बाद Iran के जो हेड ऑफ स्टेट होते हैं उनको कहा जाता है Supreme Leader, और जो Supreme Leader होते हैं ये एक रिलीजियस पर्सन होते हैं। Iran में कोई भी इंपॉर्टेंट फैसला होता है तो वो बिना Supreme Leader के अप्रूवल के नहीं हो सकता है। इसका ये मतलब नहीं है कि जो प्रेसिडेंट का रोल है Iran में वो कहीं से भी कम है। फॉरेन पॉलिसी कैसा होना चाहिए और किस देश के साथ Iran को कैसा रिएक्ट करना चाहिए, इन सब चीज़ों के पीछे एक बहुत बड़ा रोल होता है प्रेसिडेंट का। लेकिन वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये भी मान रहे हैं कि ebrahim Raisi के जाने के बाद भी Iran के जो स्टैंड्स रहने वाले हैं देशों के साथ वो मोर और लेस सेम ही रहने वाले हैं, क्योंकि Iran कैसे अपने फॉरेन पॉलिसी को डिसाइड करेगा ये जो अल्टीमेट फैसला है ये वहां के Supreme Leader करते हैं। तो कहने का मतलब है कि भले एक पैनल में 10 या 12 लोग रहें और कुछ लोगों के उस पैनल को छोड़ने के बाद ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा जहां पे वो पैनल का जो विचार है या जो उनके नॉर्मल बिहेवियर है उसमें कहीं से कोई बदलाव हो। तो हम ये समझ सकते हैं कि मोर और लेस जो Iran का बिहेवियर रहने वाला है यूएस या वेस्टर्न कंट्रीज के तरफ वो वैसा ही रहेगा जब ebrahim Raisi जिंदा थे। अब क्योंकि ebrahim Raisi प्रेसिडेंट थे इसलिए हम थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं ebrahim Raisi के बारे में। तो इनका जन्म होता है 1960 में Iran के बहुत ही पवित्र शहर Mashhad में, और इनके बचपन से लेके ऑलमोस्ट इनका जो एजुकेशन होता है वो रिलीजियस बेस्ड एजुकेशन होता है। और जब Iran में इस्लामिक रेवोल्यूशन नहीं हुआ था, यानी कि 1979 के पहले, Iran के जो सबसे पहले Supreme Leader थे यानी Ayatollah Ruhollah Khomeini, ये इंस्टीट्यूशन में पढ़ाते थे। तो ये जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ाते थे उस और वहां पे भी ये इस्लामिक लॉ या रिलीजियस पढ़ाई को ही पढ़ाते थे, जहां पे इनकी मुलाकात होती है ebrahim Raisi के साथ। तो यहाँ से जो एक्सपर्ट्स है वो ये कहते हैं कि ebrahim Raisi का पावर में बढ़ने के पीछे का जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि इनके जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स थे वो Ayatollah Ruhollah Khomeini से थे, यानी कि सब जो सबसे पहले Supreme Leader थे उनसे थे। साथ में ये भी देखा गया है नॉर्मली किसी भी रिलीजन का अगर आप एग्जाम्पल लेते हैं तो वैसे लोग जो अपने रिलीजन को अधिक फॉलो करते हैं या कुछ ज्यादा ही क्लोज चले जाते हैं तो उनके विचारधारा में वो चीज दिखता है जहां पे वो अपने रिलीजन को सबसे सुप्रीम मानते हैं और दुनिया के और जो दूसरे रिलीजन होते हैं उसको वो थोड़े से कम इंपॉर्टेंस देते हैं। ऐसा ही कुछ देखा जाता था ebrahim Raisi के विचारों में। नॉर्मली क्या होता है, किसी भी देश में बहुत सारे फ्रैक्शंस होते हैं और ऑलमोस्ट सभी लोगों के अलग अलग विचार होते हैं। वैसे ही कुछ देखा जाता है ईरान में भी, जहाँ पे मोस्टली हम कह सकते हैं कि जो विचार है वो दो धड़ों में बटा हुआ है। एक तो ऐसा विचार है जो अपने आप को रिलीजन के सामने रख के सभी चीज़ को सोचते हैं, वहीं दूसरी तरफ का जो तबका है वो ये कोशिश करता है कि समय के साथ चला जाए और ह्यूमन राइट्स और वुमेन के पार्टिसिपेशन को बढ़ाया जाए और रिलीजन को एक पॉलिटिकल या गवर्नमेंट का हिस्सा ना बनाया जाए। इसी बीच साल 1997 से लेकर 2005 तक ईरान के प्रेसिडेंट बनते हैं मोहम्मद खतामी, जिनके अंडर में ये देखा गया था कि ईरान के जो संबंध थे वो वेस्टर्न कंट्रीज के साथ काफ़ी अच्छे थे। यहाँ पे एक बात मैं बहुत ही साफ कर दूं, मैं किसी भी तरीके से ईरान या वहाँ के जो विचार है उसको मैं चैलेंज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ बातों का हमें ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होता है कि अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रह रहे हैं और अगर हमारा जो काम रहेगा वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के हिसाब से नहीं रहेगा तो उस देश का जो डेवलपमेंट है उसको कर पाना बेहद मुश्किल है। जितने भी हमारे बीच पढ़े लिखे तबके हैं वो सब इस बात से अग्री करेंगे कि रिलीजन का इस्तेमाल पॉलिटिक्स में पहले भी होता था, आज भी होता है और पॉसिबिलिटी है कि आगे भी होगा, और इसी के थ्रू अपने गलत काम को भी सही ठहराया जाता है या दिखाया जाता है। क्योंकि ईरान के संबंध इजराइल, यूएसए, सऊदी अरेबिया इन सब देशों के साथ अच्छे नहीं हैं, तो इसलिए ईरान के ऊपर लगभग 600 से भी अधिक सैंक्शंस लगाए गए हैं, जिसके कारण क्या है कि ईरान के पास ऑयल और गैस का भंडार रहने के बावजूद भी ये उस तरीके से बिजनेस नहीं कर पाता है जिस तरीके से इसे करना चाहिए था। क्योंकि ईरान बहुत ही इंटरेस्टेड है न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करने के लिए और खास करके इसराइल और सऊदी अरेबिया ये कभी नहीं चाहेंगे कि ईरान न्यूक्लियर वेपन को अचीव करे। इसी बीच जिस तरीके से चाइना और रशिया को यूएस और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा पुश किया गया है, तो ये देखने में आया है कि एंटी वेस्ट एक ग्रुप सा क्रिएट होता जा रहा है, जहां पे रशिया, चाइना, ईरान या हम कह ले लमसम वो सारे देश जिनके संबंध यूएस के साथ अच्छे नहीं हैं वो सामने आए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो आपस में बिजनेस करें और साथ ही जो सैंक्शंस का इफेक्टिवनेस है उसको भी कम करें। वहीं पे एक टाइम पे ऐसा लग रहा था कि जैसे कि ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस लगाए गए हैं उन, उन सारे सैंक्शंस को वेस्टर्न पावर और यूएस कम करेगा स्लोली एंड ग्रेजुअली, लेकिन जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप दोबारा से प्रेसिडेंट बनते हैं ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए जाते हैं। एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा ये सारे सैंक्शंस लगाने के पीछे का जो एक सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव था वो था इसराइल और सऊदी अरेबिया के द्वारा पुश किया गया, क्योंकि ईरान जितना कम बिजनेस कर पाएगा उतना ही इसे कम मौका मिलेगा अपने वेपन्स को डेवलप करने के लिए। लेकिन इस चीज से भी कोई इनकार नहीं किया जा सकता है कि ebrahim raisi जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के सामने अपने आप को या ईरान के ऑब्जेक्टिव को रखते थे, ये जानते हुए भी कि उनके देश के ऊपर और भी सैंक्शंस लगाया जा सकता है। इसी बीच वो सारे ग्रुप को क्रिएट किया गया ईरान के द्वारा जो किसी भी तरीके से इसराइल से उनके संबंध अच्छे नहीं है, चाहे हम हिजबुल्लाह की बात, चाहे हम हौतीस की बात कर लें। बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये मान रहे थे कि ebrahim raisi एक परफेक्ट ऑल्टरनेट रहने वाले हैं अली खुमैनी का, क्योंकि अली खुमैनी ऑलरेडी 85 इयर्स के हो चुके हैं। लेकिन वहीं पे बहुत सारे लोग ऐसे भी कह रहे हैं कि यहाँ पे कोई गारंटी नहीं था कि अली खुमेनी को रिप्लेस ebrahimraisi ही करते, क्योंकि अली खुमेनी के टोटल छह बच्चे हैं और ऑलमोस्ट यही देखा गया है कि पावर स्ट्रगल में जो उस राजा या उस लीडर के जो लीनिएज होते हैं, यानी जो उनके फैमिली मेंबर होते हैं, वही सबसे पहले होते हैं उस पोजीशन को क्लेम करने के लिए। और उसके बाद जब Iran के सबसे पहले Supreme Leader होते हैं यानी Ayatollah Ruhollah Khomeini, उन्होंने पहले अली खुमेनी को Supreme Leader का पोजीशन नहीं दिया था। तो कहने का मतलब है कि Iran में भी Supreme Leader के जो पोजीशन है इसको लेके काफी क्लैशेस होते रहते हैं, लेकिन साथ में इसमें भी कहीं से कोई दो राय नहीं है कि जिस तरीके से ebrahimraisi Supreme Leader के काफी क्लोज थे, उस हिसाब के लीडर को ढूंढ पाना इतना आसान नहीं रहेगा। कुछ एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि इस चीज को समय पे छोड़ दिया जाए और देखा जाए कि एग्जैक्टली इस चीज से किस तरीके से Iran बाहर निकलता है। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि ebrahimraisi का इस दुनिया से जाना Iran के लिए एक बहुत ही बड़ा सेटबैक है और इनके इतना एक्सपीरियंस्ड और केपेबल लीडर ढूंढना भी मुश्किल होने वाला है Iran के लिए। और साथ में कम से कम भी तो 50 से 60 दिनों तक Iran के जो पॉलिसीज हैं या डिसीजन मेकिंग है उसके ऊपर भी कुछ लगाम लगने वाले हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.